करएंगे के टेचिने की कि डेजिएए की से बनता है आज हम देखिने के स्डरिक्चर आफ है सो फिरुक्चार आफ है टेजिए यह हम बात करें डियन्बार्स इने की तुम्हारे इना है जब कर आओग यंडि की से इंग है चलिए जब हम बात करते हैं डियने के स्ट्रिक्चर की जब हम बात करते हैं डियने के स्ट्रिक्चर की या सिंपली नुकलीक एसिडिस के स्ट्रिक्चर की तो जो नुकलीक एसिडिस है यह वेराइटी आफ स्ट्रिक्चर शो करते हैं नुकलीक एस जो है दे शो वेराइटी of structures लेकिन जो एक famous structure है ठीक है? Nucleic Acidus जो है? Nucleic Acidus यह show करते है variety of structures variety of structures लेकिन जो most famous structure है इनका हलो, हलो, जो most famous structure है इनका वो दिया था Watson and Crick ने Watson and Crick model of DNA बोलते हैं उसको ठीक है, जो most famous है most famous structure वो दिया था Watson and Crick ने in the year 1900 and 53 actually जो ये काम है Watson and Crick इन्होंने खुद नहीं डूना DNA ने शेल किया अंदर ये काम जो पहले किया था जो सबसे पहले structure था वो एक लेडी ने दिया था Rosaline Fraklin था उसका नाम नाम एक लेडी थी वो Rosaline Fraklin हेकलीन ठीक है? फिर इन दोनों ने उसका मर्डर किया इन दोनों ने उसका मर्डर किया वाडसे के एर क्रिक लिए बहुत ही खतरनाक ते वो अज़म लेडी थी उस ने पहले एडिने को एकसरे डिफ्रेक्शन में किया जाने कि एकसरे के तोर पे structure found किया किसका DNA का X-ray के तोर पे जैसे हम किसी organ का X-ray नहीं करते क्या तो महां पर हमें क्या दिखता है उसके major major parts ठीक है जब कि backbones वगरा इसी तरह रोसा लिन faculty ने पहले X-ray diffraction show किया था किसका DNA का यह दो बंदों को पता चला जा को नगे रिसर सर्च कर रहे से डिएन पर ओर उन्होंने ऐसका मर्डर किय, और सका काम छुराया. उसी की काम से इन्होंने अपना स्ट्रिक्च्टर दिया जिसका दोने आम रखा है वार्शन एड्रीक ठेनों में किसी का मडर किया था, मडर करके क्राम चुरआ था, उनको क्या मिलना चाहिए? फांसी, उनको फांसी मिलनी चाहिए न लेकिन उनको मिलान नोबल प्राइज, वुबी कब, 1962 में. और उसके बाएद 1962 में उनके इस काम पे इनको मिला नोबल प्राइज कि इन्होंने डियने का स्ट्रिक्टर बताया जो कोई नहीं बता सका लेकिन आइडिया किसे दिया था रोसा लिंड फ्रेक्लिंड वो एक लेडी थी बचारी उसने बहुत काम किया और लास्ट पे पता चल कि इन्होंने उसका मर्डर किया था और अपना काम जो है वो पब्लिश किया लोगों के सामने अपना नाम कमाया बाइलोजी में और इनको क्या मिला फिर नोबल प्राइज 1962 में और ये बोट फैमस हो गए वार्स नेडिक्रिक हां वापस नहीं दिया और को ले दिया गया 1962 मे ये बाद हम पता चला कि न्यूरिसर जब आई कि रोसा ने फैकली ने पहले काम किया ताडियने पर फिर उन्हें एक्सलेशन नहीं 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 एक बात नौप पास देगा फिर वापस नहीं चीन चीन सकते है ना ये साइंटिस्ट बंद रहे नहीं पिर इनुरिक्ष नहीं वारसल र्रुकास ट्रक्चर है तो इसमें आपको देखिएका डिया जो है डियने इस एन दे फारम अॅ पर हिलिकल्ष ब्राथपर्र डबल श्टेंड हेलिकल अ में आपको डैयने देखता है क्लियर ऐसये फिर जब आप देखते हो hem Douglas एक्षूल में ये ड्यने कैसे रहता है इस DNA, according to this model, यह मैं यह model पढ़ा रहा हूँ, जो वार्स ने रिक्रिक ने बताया था, वही model है यह, double standard DNA helical model भी उसको हम बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं, DNA helical model, DNA के कितने types होते हैं, A DNA, B DNA, Z DNA, C DNA, जो most of the cells में पाया जाता है, तुम्हारे मेरे, जिसके बारे में हम ज्यादा पढ़ रहे हैं, that is the B type DNA, याद रखना, that is the B type DNA, यहीं कि B type structure of DNA, यहीं किरियर, जो most cells में पाया जाता है, that is B type DNA, इसका जो structure हम देखते हैं, तो it is made up of two strands, इस दो strands का बना होता है, ठीक है, दो strands का है यह, it is double-stranded it is double-stranded DNA molecule कियों जहां का मैठा है टू स्टेंट्ट्स खुंद्ट यजो इसकी ये डो सिटेंट्ट्स सेसाइड वाइज तब ये ने अगर हम खोलेंंगे इसका जो ये हिलिकल स्ट्रेट्ट्रेट्ट्रेट्ट्रेट्ट्रेट्ट्रेट्ट्रेट्ट्रेट्ट्रेट्ट्रेट्ट्रेट्ट्रेट्ट्रेट्ट्रेट्ट्रेट्ट्रेट्ट्रेट्ट्ट्रेट्ट्रेट्ट्रेट्ट्रेट्ट्ट्रेट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् जो आप फिर जूम करके चीज़ों को देखते हो तो आपको थोड़ा सा ऐसे जूम करके देखेगा लेकि जब आप इस डबल कॉयल स्ट्रक्शन को खोलेंगे ओपन करेंगे तो आपके दिखे का ये एक लेडर जैसी है लेडर समझेगे सेडी सीडी जिसको मुझ कर सकते जगा दूसरी जगह तक ठीक है तो एक सीडी के दो ऐसे पेर होते हैं या दो साइडी के डंडे होते हैं वह डंडे आपस में होते हैं इतके बीच में क्या होते हैं स्टपस है ना इसी तरह यह दो डंडे जो हैं यह बीच में आपस में कनेक्टिड हैं यह जैस्ट लाइक आपको दिखेगा सुनों पहले जो यह है इसको हम बोलते हैं एक बैकदून बैकद बोन आफ डीन ए नहीं यह दो स्टेंड्स का बना होता है अगर हम बात करेंगे एक स्टेंड किसकी बनी होती है तो यह जो स्टेंड्स होते हैं स्टेंड्स जो baggol stand its made up of penta's sugar and phosphate मैंने आपको बोला पंटो शुगर एंड फास्थएट जो है वे वह उरी ये दो spirits बनाते यह और इसके बीश में जो ये स्टिप हुते इस शदाइक द्स यृस जी स्टेप साफे तो आप यृणल जी रधिन रहें इसके जो steps है वो actually होते हैं इनके सब DNA अगर हम देने के बात करेंगे वो act करते हैं as nitrogenous base they act as nitrogenous base और जो ये दो डंदे हैं जो ये backbone है it acts as the pentosugar pentosugar plus phosphate आप इसमें देखो कैसे होते हैं कज मिन आपको बोला था यह एक शूगर है इस शूगर मॉलेक्यूल अगर हम डिने का स्थे बनाएंगे तो कौन सा लेंगे एच ओके इस इस कार्बन नंबर वान इस इस कार्बन नंबर फोर इस कार्बन नंबर थी और इस इस कार्बन नंबर फायो ठीक है कार्बन नंबर वन के साथ अटेज क्या होता है नाइट्रूजन बेस यह तो आपने सीख लिया कल कार्बन नंबर वन के साथ अटेज क्या होता है नाइट्रूजन बेस ठीक है और कार्बन नंबर फायो जो नाइट्रूजन एक अटेज क्या होता है फास फेट ग्रूप मैं इसे बनाऊंगा शाट में और कार्बन नंबर थी के साथ भी अगर बीच वाला कार्बन होगा अलो अगर यह बीच वाला और नंबर 3rd के साथ भी फास्पेट होगा यह कारवन नम्बर 2 पर आ यह सब इस तार चे क्वह बनाता है आपका यह backbone, यह strand, तो जो strands होते हैं, दो strands, they are made up of phantosugar and phosphate molecules, और इसके साथ में attach होता है nitrogenous base, this is your nitrogenous base, यह आपका nitrogenous base है, माल लो, इडनीन, गवानीन, कोई भी, प्यूरीन है, सिंगल रिंगड है, पायरेमीडिन है, सिंगल रिंगड है, ठीक है, अब एक स्ट्रेट ऐसे बनती है, इसके साथ में ऐसे बहुत सारी यहां पर molecules होते हैं, किसके, ठीक है, इस तरह से, यहां पर दूसरा यह bond बनाएगा, किसके सा साथ, देखू, अगर इसको आपने जोड़ना है, सुनो पहले, अगर इसके साथ आपको जोड़ना है, दूसरा पैंटोस, तो कैसे जोड़ेंगे, इसके साथ आपको जोड़ना है, दूसरा पैंटोस, तो कैसे जोड़ेंगे, सिंपल, जो यह फास पेट है, जिसने एक साइ पेंटो शुगर के कार्बन नमर 5 के साथ बात समुझ में आती है आपको दियान इधर लिको यह समुझ में नहीं आएगा तो इसके साथ दूसरा पेंटो शुगर जोड़ना है क्योंकि एक ही पैंटो शुगर थोड़ी होगा चैन में बहुत सारी होंगे मुझे आपको चार्बन नंबर फ़स्ट, कार्बन नमर थर्ड, कार्बन नमर सेकेंड. इस है, यह मैं ни लाया दूसरा पैंटौ फांस एक पैंटौश उगर पार्फेर के साथ अठेच और दूसरा फास पेट होता है अटेश कार्बन नमर 3 के साथ इसी तरह यह फास फेट जो है यह यहां से कार्बन नमर 3 के साथ अटेश होगा और इधर से कार्बन नमर 5 के साथ अटेश होगा इसी तरह अगर इसको यहां से और एक जोड़ना है तो मैं किसके साथ बांड बनाओंगा यहां पे कार्बन नमर 3 के साथ, बनेगा फासफेट और इदर दूसरा फासफेट जुड़ेगा कार्बन नमर 5 के साथ, दूसरे कैसी तरह से चेंड बढ़ते जा रहे हैं इसलिए हम बोलते हैं कि जो यह से ट्रेंड होती है, डिvideo के जो बयक बोल होती है tussen कौन से बांड इदेजारी और पाई जाते हैं पास for diaster linkage ओके तो मुझे बोलो जब आपका फासफेट अटेज़ होगा थी कारबन के साथ और यह समझो अप यह last वाला कारबन है यह समझो अपि यह last वाला nuclear है यह nuclear तो मैं क्या बोल सकता हूँ यहां पी जब मैं देखता हूँ इसको तो मुझे कारबन नमर 3 के साथ फास्वेट लिखता है तो इसको में नाम देता हूँ इस थी प्राइम एंड और सिंपली थी डेश एंड आपने अकसर देखा होगा जब भी बनाते हैं लोग तो वह लिखते इस हैं यह double standard molecule, this is the 5-prime end and this is the 3-prime end and this is five-prime and this is 5-prime end तो इसके उपरसा वाला होगा 3 prime end और अगर यह 3 prime end है इसका दूसरा end जहाँ पे निकलेगा आपको बाहर वो 5 prime end होगा यह क्या हम नांट के यह क्या ड्रामा है यह 5-3- क्या है यह 5-3- क्या है एक्चुल में जब यहाँ से इसको दूसरी strain आएगी जब यहाँ से दूसरी strain बनेगी यह उल्टा होगा means यह ऐसे लगेगा यह ऐसे लगेगा clear? समझाया आपको? तो इस तरह से carbon number one वो बांड बनाएगा किस के साथ? nitrogenous base के साथ यहाँ पे दूसरी nitrogenous base होगी और फिर क्या बचा इसका? carbon number five वो अडेश क्या करेगा fast fat group carbon number three वो अडेश क्या करेगा fast fat group इस तरह से यहाँ पे एक और chain बनेगी fast fat की और किस की? panto sugar की डियान ज़िस सुनो एक साइट से ऐसे बनते हैं fast fats sorry एक साइट से ऐसे बनते हैं panto sugar इसके उपर अगर दूसरा पेंटो शुगर आपको लगाना होगा इसके उपर अगर दूसरा पेंटो शुगर आपको लगाना होगा यह ऐसे एक पेंटो शुगर है इसके उपर आपको दूसरा पेंटो शुगर लगाना है इसके उपर आप तीसर पेंटोष्गर लगाएंगे ये सर नु ऐसे पेंटोष्गर आपको लगाने हैं एक डिलेक्शन में क्लियर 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 इसका कार्बन नमर 3 कार्बन ओमर 5 तो यहां पर बांड होगा कार्बन 3 कार्बन के बीच में यह उनको कुण जोड़ेगा आपस में फास्ट फेड ग्रुप द्यान से आपको थोड़ा द्यान चाहता हूं मैं आपका लेकिन जो दूसरी स्टेंड होगी वह इसके आपोजिट रंग करेंगी वह ऐसे होगी तो यह पर फारे विह तॉसरी सीट इससी लिए हम बोलते हैं जो यह दूसरी सिटेंड है अब यही मैंने कोयल करकी यहां पर बनाई है इनको हम बोलते हैं, the two strands are run, opposite to each other, they are anti-parallel, they are anti-parallel, आर्यान, they are anti-parallel, 5 prime, 3 prime, समझे आब, तो एक strand जो है, अगर यह इसका 3 वाला prime end होगा, इसका end रेकिंग कहाँ पर बाहर निकलता है, इधर बाहर निकलता है, तो यह इसका 5 prime end होगा, अगर यह 5 prime end है, तो यह strands के opposite रेकिंग में निचे आएगी, अगर यह नीचे से उपर बनते जा रही है, तो दूसरे उपर से निचे की तरफ बनते जा रही है, अगर यह 5 prime end है, तो इसका 3 prime end होगा, इसको हम बोलता है 3 prime end, और अगर यह 3 prime end होगा, तो इसके यह वाला 5 prime end होग देट मीन्स टू स्ट्रेंट्स रन अपोस्ट इच अदर अगर यह ऐसे जा रही है नुक्लियोटाइट इसमें एड और दूसरी जो है उपर से नीचे की दरफ आ रही है इनको हम बोलते हैं एंटी पालल मैनर मैं लिखोंगा यहां पर बोट स्ट्रेंट्स आफ डियने यानि कि आअराण इन अंटी पालल डिरेक्षन यह ऐसे उपर जा रही है स्ट्रेंट रूसरी जैसे नीचे आ रही है में दो-स्रेंट्स आपस में anti parallel है समझें लेट आपको क्लियर क्विधा है क्योंके अउसक इनके पास वेस टे किंड होती है जो नियुक्लियुद घर्स होते है इनको आपस में जोड़ना होता है क्लियर और ऐसे जोड़ना पड़ता है कि एक साइड से जो इनके पास nitrogen based attach है वो आने चाहिए एक inclinal position में एक similar position में आने चाहिए वो clear अब यह strand और यह strand मुझे बोलो कि यह दोनों strands आपस में connected है क्या अभी structure देखो नहीं है अभी connected नहीं है इन दोनों strands को आपस में कून मिलाएगा जैसे यह एक strand है इन दोनों strands को आपस में मिलाएगा एक bond and that bonding is known as hydrogen bonding that bonding is known as hydrogen bonding इन दोनों के बीच में आप hydrogen bonding होगी hydrogen bonding is a weak type of intermolecular force weak type of molecular attraction तो यह हम generally दिखाते हैं doubted liners में जब आपको बताना होगा कई पे hydrogen bond तो hydrogen bond हमेशा हम बताते हैं डाटिड लाइनस में क्लियर एक्च्वल मैं मैंने यहां पर जो बनाई वह होना चाहिए double ring क्योंकि हमेशा एक प्यूरीन एक पायरे मिडिन के साथ बांड बनाता है हमेशा एक प्यूरीन जो है वह एक पायरे मिडिन के साथ बांड बनाता है माल लो ठीक है एक प्यूरीन एक पायरे मिडिन के साथ बांड बनाता है तो यह आपको समुझ में आ गया स्ट्रिक्चर एक्च्वल में क्या है डियने का स्ट्रिक्चर हां अब कल जिसने बोला था था थोड़ा नीट एक निट एक बनाओ यह समझ आ गया है उसमें आपको स्ट्रिक्चर मोलेक्यूल टीने का फीर तो हम yıl करते तो हमें आईसे दिखता है तो यहां पे नाइट्रूजन स्बेस होते हैं यह जो दो स्टेंड्श मेंूस होते हैं आप से नाइट्रूजन स्बेस नाद होते हैं चhorse बेस्का बड़े होते हैं लेकर आप मुझे मझे सबा Fasphate, here is also phosphate, here is also Pento's sugar, ऐसे, इस तरह से ये strained बन ती जाएगी और ये करऊ होके, double strained, Helical structure बनाएगा, Helical क्यों बनाता है ये, क्योंकि इसमें nucleotide spare इतने ज्यादा होते है, nucleotide spares और इसमें इसकी लैंगद बहुत ही ज्यादा होती है, और यह कोईल की फ्रॉब में बाढ़ता है रिख कोईल की फार्याल में बैठता है इनकी इस सर्फेस एरिया फ्रिया कुली तो अब सै इनके same bonding में दूरे बीच में हाइ्डरॉटिन बॉनिग होती है आपको ऐसßer में आगे है थी प्रायम थाय प्राय रिम एंड जब्ध कलीर शाबाश तो इनके दूरे के बीच में मेंनीट नौपीरी इन के में हाइडरी जान बांड होगा यह कि यह थे पर की चाहिए बैग्बून जो दूसरे बैग्बून इस साथ से आती है तो यह निकलोटैट्स को मोलता है अपने फास्ट पेड़ ग्रूप बाहर की साथ से रखो और अपने नाइट्रिजन पेस अंदर की साथ डालो सेम ऐसा यह फास्पेड ग्रूप यह पेंटो शुकर भी करता है यह पे हैुँबून और आफ्ष हास्सेजर के क catching नना थाइट्र सब्सक्राइब था निंज करका है य९ह फेर उंडिय जू अंदर करते ने फास्पेड में फास्ट करते हों जो आपको दिय ने में फाइट्रेज भाल लिखता था है पाहें आपको डिया नवस इसे सटिक् अएड बलकि nitrogenous base है nitrogenous base के बीश में तो ये nitrogenous base अगर ये nitrogenous base purine है फारी, sorry अगर ये nitrogenous base pyramidine है तो ये nitrogenous base इसके जिसके साथ hydrogen bond करेगा, वो हमेशा pyramidine होती है एक और point लिखूंगा अब यहाँ पे इस double helical structure में in double helical structure in a double helical structure अब double helical में देखा आपने कैसे बने double helical अब इसमें जो बॉनिंग होती है हमेशा purine जो है that always binds with pyramidine purine जो है वो हमेशा pyramidine से bond करेगा यदि अगर pyramidine होगा now अगर pyramidine होगा तो वो किसके साथ bond करेगा purine के साथ है ना जब purine bond करेगा pyramidine के साथ तो अगर कहीं पे pyramidine होगा तो इसका अपरज में क्या होगा purine होगा means तो आपके पास है अगर आपके पास है अदनीन nitrogenous base अदनीन इजे प्योरीन जो अदनीन है यह हमेशा बॉर्ड बनाएगा आपके शाबाश किसके साथ प्यूरीन पाइरोमीड के साथ बनाएगा यह प्यूरीन है यह बनाएगा पाइरोमीड के साथ तो कुल सा पाइरोमीड होना चाहिए तो कुल सा पाइरोमीड होना चाहिए तो कुल सा पाइरोमीड होना चाहिए तो मुझे बोलो अगर एननी थायमेन के साथ प्यॉर करेगा तो इन दोनों के बीच में कितने डफल बार्ट होंगे दो यह होंगे ओकी ¿डफल हैडरोजन बार्ट? तो मुझे बोलो यदे अगर कही पर थायमीन है डेने में तो वो किसके साथ आगे जाके बार्ण बनाएगा? मान लीजिए ये था एड़नीन, मान लीजिए ये था एड़नीन, इसने बनाया बार्ण थायमीन के साथ, अब यागर यहां पर थायमीन होगा, वो यहां पर किसके साथ बार्ण बनाएगा? आइडिनी के साथ ही बनाएगा न यही मेना कहने का मतलब है अगर एक स्टेंड का आइडिनीन था तो दूसरे स्टेंड का थायमीन होगा यदि अगर फस्टेंड का थायमीन होगा तो दूसरे स्टेंड का आइडिनीन होगा प्यूरीन पाइरेमिडीन प्यूरीन तो यह भी किसके साथ बनाएगा बांड ठाइमिन के साथ टू हाइडरोजन बांड जो में दो बांड्स लगाता विछ में दीजाता है वाइडरोजन बांड्स इसी तरह एक और रूल है डियने के डबल स्ट्रक्चर में आपको देखने क इसने यृसの का सथ क्यों नहीं बना इसने यूरेसल का सथ कियो यूरेसल आपको बला पायरेमिद्स कितने है थैमिन हां सैटोसीन यूरेसल है ना तो A बनाएगा बांट T के साथ C बनाएगा बांट G के साथ G बनाएगा बांट C के साथ तो यहाँ पर G ने U के साथ क्यों नहीं बनाए यह ने U के साथ क्यों नहीं बनाया यह क्या यह क्या है ठीक है यह क्या है C क्या है पारेमिडीन पाइरमीडीन बाँ बनाएगा तुरीन के साथ या अगर जी होगा यह किसके साथ बाँ बनाएगा सी के साथ साम है one of the same thing कोई issue नहीं है इसमें कोई issue नहीं है लेकि जो यहां पर difference है that means guanine always binds me cytosine with three hydrogen bonds and that guanine binds me cytosine three hydrogen bonds and cytosine returns जब बाँ बनाएगा गवान इनके साथ तो three hydrogen bonds बनाएगा तो यहां पर uracil इसलिए use नहीं हुआ कि uracil dna में नहीं होता है in case of dna uracil is absent और uracil की जगह होता है यहां पर a बनाता है बाँ थैमिन के साथ a बनाता है बाँ थैमिन के साथ but in case of RNA मैं लिखूंगा in case of dna अगर dna का case होगा तो तुम्हारा एड़नीन डबल बनाएगा थैमिन के साथ अगर आपके पास आर एन ए का case होगा ने में क्या difference है यहां पे फेंटो सुगर की जगा राइबोस सुगर होगा यह जो डिनए में राइबोस सुगर आप यूज करते हो वह है डियॉक्सिराइबोस इस बंच भूबस आगैंग घॉर्ट मेरे फिर्न जूंग तो आरेने में आड़नीन तुम्हारा तुम्हारा एंदीन आरेना में बाड बनाएंगा युरेसल के साथ महीं डावल बाड होंगा वही तो बांस होंगे इन्य्जून प्यूरीन औध पारंटे और और प्यूरी अईदिन बाच बनाता है पार EPA्र팅 में के साथ यहसर खाद है तो इसके बाद जब हम देखते हैं, जब हम देखते हैं, यह जो hydrogen bond, यहां पर फार दो दा एड़नी nitrogen पर इसकी इस साइड में, क्या शेयर किया होगा? इस भे शेयर किया होगा? फैमीन, इन दोनों के बीच में, दो hydrogen bonds होंगे इसी तरह सुनो यहां पर बाद मैं है सिंगे आप एक्जाम में अगर यह गवानी ने एक स्ट्रेंड ने गवानी शेयर किया क्लियर क्लियर और दूसरा स्ट्रेंड जो है वो यहां से क्या शेयर करेगा साइटोसीन शेयर किरेगा और इन दोवों के बीश में जो बर्निंग होगी डाट इस थी हाइड्रोजिन बाड कलियर हमेश है याद रखना अईडी निके साथ जहांपर अदिन होगा उसकी दूसरे स्टेंड में होगा थैमीन जहांपर एक स्टेंड में थैमीन लुस्रे सरे में लुदीड लूँड दूस्रेमें होगा चाशेन दूसरे में स्वाइनीन first in से स्टरेमें सल गयां नंता है याद रखना जब भी महाँंते साइ कवर वॉदी सीज Кто connection two dotnica में आगें तरस भीक्त कर वक्त दोबन नगया क्यों चो गवानेन का है वो अड नaking है ज है आफिनिन का है वह से दैनेन का नहीं नहीं है जैसे यह था का मेंनिका है वह साइटूर्सिं टानी है नाइटरिश्स बेस्फ पांच है 5 or 26bΥ वह बार् unlimited आप आपने अपनी बराबर बनाते हैं किलियर समझाए बिट आपको शबश तो अगर में बात करूंगा यहां पे आपको कुछ ग्रूज देखने को मिलते हैं जब यह डबल स्टेंड बनता है तो इसमें कुछ डिप्रेशन बनती है बीच में यह गड़े जैसे बनते हैं तो मुझ एक अंदर की तरफ है ज्यादा एक ज्यादा अंदर नहीं है अगर आप डियाने का असल स्टेंच देखोगे एक बड़ा ग्रू जो बिलकुल अंदर की तरफ है और एक छोटा है ऐसे रहता है यह इस तरह यहां पे इसको मान लो आप यह चोटा ग्रू है और यह बड़ा ग्रू इसकी देख अंदर की तरफ होती है ज्यादा एक को हम लोते हैं मेजर ग्रू और दुसरे को में अमपोलते हैं माईनर ग्रू जब इंड आ इस धियाने है लिकल फाम में होता है तो यहांपे आपको एक ग्रूज दिखने को को मिलते हैं also a co looking majorников और Aek को बोलते मायनर गुवे付 me is के यह नदर में यह जगाँ है फ्रसर पॉर्ष निची इवागर आप इपस्मझ करने कैसे अग Better एक मेजर मैघ भूप एक माइनर रो मैं लेक सकता हूँ इस पिए माइनर गूप और यह जो है इस पर मेजर गूप मेजर और माइडर में किया difference है? इनके depth में difference होती है. कौन के नाद दीप है ? जो माइर गु palavra है भीचा? बेटा, इसले7s ट्रों. 7 इंगर Sophie, इसले7 गुरॉन इसले7 गुरॉन है. इसलेगद इसले 7 इंगर चौं निनि जो आपका मेजर गुल है ना, तुम्हारा मेजर गुरू जो है इस टैन एंगस ट्रॉन इन डेफ्ट यह कुछ मेजरमेंट से डियने में जो आपको याद रखने पढ़ेंगे क्लियर समझाए आपको यह सार नो यह सार नो बच्शह आप में बता सकते हो यह एक नायटोजेंस बेश हें और इसके उपर दूसरा स्टेकिंग है देखो एक बेस का पियर इसके उपर दूसरा पियर इसके उपर तीसरा होगा इसके उपर चोथा होगा ठीक है और यही एक ऐसे कोईल फार्म में है और कोईल फार्म में भी बेसिस बराबर अटेच है तो एक बेस और दूसरी बेस के बी इंगस्ट्रोन क्या है सर दिस इस दर यूनिट आप मेजरमेंट वन एंगस्ट्रोन किसके बराबर होता है वन एंगस्ट्रोन अगर एक मीटर को आप करेंगे 10 110 रेस्ट पावर मैंनस 10 जैन दे विश्ट पावर मैंनस 10 यह 10 है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नाओ दस जिरो लगाओ, एक मीटर को आपको इतने हिसे करने हैं, तो वो जो वैलु आएगा आपके पास वो हो 1 एंग स्ट्रॉन, ओके, हम बोलते हैं नैनो मीटर, 1 एनेम, 1 एनेम, मेजरमेट्स में जरुद भी हम लिखते हैं, 1 एनेम, ठीके, तो यह 1 एनेम का कितना हिसा होता है, 0.1 2.1 एनेम is equal to 1 एंग स्ट्राँ, 0.1 एनेम इस equal to 1 एंग स्ट्राँ, पहम सकते हैं, एंग स्ट्राम जो हैं, सिमालेस्ट ईूनिट हैं, बायोलोजिकर मेज्लमेट्स का, उर यह आपको ऐसे आंखों में दिखें जिस्ट्रां में इतना दे guarantees. इज़नेंस अभी नेम इनेम 10 स्वारी माइंद आपका 7 एंगस्टान है मेजर आपका 10 एंगस्टान की डेफ्ट में हैं और 2 नाइटूर्स बेसिस के बीच में जो डिफरेंस होती हैं ऐसे नहीं है स्टेकर स्टेकर बेसिज में जो इसने के ऊपर है वह है 3.4 एंगस्टान अगर ह NATO करेंगे एक एक हिरी कि देख को एक हिलेक्ट टेड़के ये देखो भार एक्जाबडे को अगर मुझे यहां से लेना है यहां तक के एक एक हिली चेर है इसको frankly करोंगा एक लीप फिर यहां से दुसरा ही gonna शूरू हूगा तो यह ए एक लेक से एक इसका स्टे इंड कहां से बना शुरू हुआ इसका एंड और यहां तक इसका दूसरा telefon जहां से दूसरा है बना शुरू हुआ तो यह एक स्ट्रेंड में बोलता हूं यहां से यहां तक की सिर्फ एक ही बात करता हूं मैं एक स्ट्रेंड की बात करूंगा वह कहां से होगी यहां से यहां तक की एक हिलेकल स्ट्रेंड तो एक हिलेकल स्ट्रेंड का जो लेंगत होता ह है दे लेंगत आफ वान हेलिगों स्ट्रेंड इस थर्टी फोर ऑंग स्ट्रॉन एंसी अर्ट का पॉइंट है इस थर्ट यह को ती पूइंट फॉर एंसे अलग है लेकिन थर्टी फोर ऑंग स्ट्रॉन सेपरेट है तर्ट यह 10 टाइम है है न और यह तेन टाइम इससे ज्यादा है यह यह दोनों के बीश में में यह पर बॉला सब्डो नाइटों जबेस के बीश यह इंगा थी पर फोर या पर पॉंट का दियां रखना डिखना लेकं जो एक ही लिगल स्ट्रॉक्चर्टर है तक इसकी लेंग जो है वो थैर्टी फोर और ये रिगल में इने सिंगल हलिकल फ्रेड टॉक्चर देर आर नियर अबवाओ टैन नाइट्रिज बीत दें नुक्ल Nucleotides in a single helical strand, एक single helical strand में कितने Nucleotides बैठते हैं, दस, ठीक है, for example, यह एक होगा, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आफ, नाउ, एक strand में, ठीक है, फिर हर एक Nucleotide, sorry, हर एक Nucleotide जो है, इसमें क्या क्या होगा, strand में जो बैठेगा, पैंटोस शुगर, प्लस फासफेट, मालनी जी यह पैंटोस शुगर है, यह फासफेट गूप बाहर की तरफ करेगा, और अपना जो अटेच होगा, इसके साथ, पैंटोस शुगर, पैंटोस शुगर है, यह फासफेट गूप है, बाहर की तरफ, और यह इसके साथे बेस, यह तूनों आपसमें बांड बनाएंगे, इन दोनों के मिश्में यहां में बनेगा, हाइडोजन बांड, समझाए आपट आपको, तो एक 10 Nucleotides present होते हैं, एक हिलिकस में, क्लियर, एक हिलिकस की लेंगे कितने होती है, 34 Angostron, सर, अगर हमें बताना होगा, 3 प्राइम एंड एक का 5 प्राइम एंड दूसरे का, यहां पर एंड होते हैं, यह एक बैगबून से लेकर, दूसरे बैगबून तक जो डायमेटर होता है, डेने का, वो कितना होगा? दैट इस 20 Angostron, ऐसी भी आप लिख सकते हो, यह हिलिकल स्टेंड से, यह हिलिकल स्टेंड तक जो लेंग, जो डायमेटर होता है, डेस 20 Angostron, ihatष एंड स्ट्रोप नहीं है शिलिए अ को sound कुछिंगा निये मिला है हुआ है ग्रूस कि यह इसका अलग है इसका अलग है यह है एक सायड में आपको मिलगा hai दु क्या न हम इ+. इसके यहां पर कि यहां पर तो यह बाहर की तरफ है नहीं कि हम बुड़ने जो गुरु है अच्छा आप इन दोनों को करते हो क्या मतलब यह 20 है अब वोलते हो 10 और 17 यह 17 नहां चाहिए देखो इसमें एक प्राइस होती है बेस टेकिंग इसको बोलते हैं बेस टेकिंग यह जो है ना यह एक चीज़ दूसरा चीज़ जब आप यहां पर फास्पेट ग्रूप है है सबरी परिवन्टो cooperation है इसकी फास्पेट से एटेच तो यह एक फास्पेट ग्रूप से दूसरे फास्पेट ग्रूप तक ही लैंगत यह होगल independent इसके फार्स पर या पर सुपप्ट और धुसी एच फार्सप्रा यह पर यह फार्सप्र घ्रिय झाइव तक ग्छी टीध फॉइंड जगाल transmitted थोर्हा ग्रियव लगजस्ट्रहण अगर आफ यह लांगत चाहिए यहांपि यहां पर यहां A लेंगत आफ हाइड्रोजन बांड्स त्री एंगिस्ट्रॉन ज्यादा मत रखो में इसमेंट से आत इतना काफी है ठीक है और एक इंपॉर्टल पुए बताने जा रहा हूं यह मैंने बोला टेन नुगलोडाइडस इन सिंगल हेलिकल स्ट्रेंड और जब यहां पे सुनो पहल लेकिन यहां पर क्या मारा इस addiction वारा यह सैफ और टांड जैश किया एंगल जैश किया इसी तरह जब यहांपे एंगल चेंज किया तो फिर यह इंगल चेंज करेगा वह एंगल होता है थर्टी सिक्स डिग्री था है ठेंटे्हा फिरा अप्रे आपको मोड आ यह जो मोड ने वाला नानाइट वे सोगाया यानिके पैंटों चूगर यहां पर उसकी खिrontिंग्ल बनता हें 36 degree angle 36 यहां पर मोरा 36 यहां पर 36 तो 36 के साब से यह अपने हेलिक्स बनाता है समझाये आपको clear वह पोइंट yes or no तो मैं लेकोंगा यहां पर जोएंगल बनता है एट इज नाइट नुकलियोटाइड जहां पर यह मूँ करती है हर एक नुकलियोटाइड पर किता मूँ करती है 36 डिगरी दोन इस तरह इस तरह है नहीं चीन्ज किया 36 इस तरह से यहां पर यह मुग करेगा 36 यहां पर अंदर की तरफ ही 2 बना यह इप बताया था Nobel Prize वालो ने किसने वार्सन एंड करिक ने सरनो एक चीज याद रखना में यह बला आपको दो हीड्रोज मॉनस तो गवानीन और सईटोसिंट थ्री हाइड्रोजन बाउंड के बीच में जोड़ता है और यह दोनों दो हाइड्रोजन बांड आप उसे बनाते हैं इतना ही नहीं बलकि इनके साथ एक और साइंटिस जुड़ा था इनके साथ एक और साइंटिस जुड़ा था बाद में उसका नाम था चरगाफ उसका नाम था चारगाफ याद रखो आपको याद रहेगा और उसने एक रूल दिया था उसने एक रूल दिया था उसको हम बोलत उसने simple-simple meaning में समझा या हमें pin उसने कुछ complex नहीं भॉला मैं इसको रब करों क्या यह इसको रब करों इसको रब करतां मैं। हुआ है थीक है हम कल करेंगे स्टार्ट सेकंड डिस मेटाबॉलाइट्स और एंजाइब सका करेंगे चारगाफ सी एच ए आर चारगाफ गौसरूल ता चहरगाफ जो रूल दिया था इसने दिया था यह दिन आर के मतलिक डिन एक डी एने होगा उतने ही पारेमिडिन भी होंगे क्या आप इस बात के साथ इतिफाक रखते हो मेंस एग्री हो इस बात के साथ और यह तो जुरी सी बात है ना अभी तो हमने देखा ना जहां पे एडिनीन होगा वह हमेशा बार बनाएगा थायमिन के साथ और जहां पे साइटूसीन और चर्क आप ने बोला